दोस्तों, अगर आप भी अपने WhatsApp को ओपन करते हो या फिर किसी भी दोस्त से बातें करते हो, चैटिंग करते हो और आप अपने दोस्त के प्रोफाइल फ़ोटो के नीचे ये घड़ी का, ये अलार्म का निशान अगर आप देख रहे हो तो आप ज़रा सा भी टेंशन मत लीजिएगा, क्योंकि आपने बहुत ही सही वीडियो को प्ले किया है, बिल्कुल सही वीडियो तक पहुंच चुके हो। आज मैं आपको इस घड़ी के निशान का मतलब बताऊंगा कि इससे होता क्या है और ये आपके WhatsApp के प्रोफाइल डीपी पे क्यों आता है और इसको चालू करना या फिर बंद करके रखने से क्या-क्या फ़ायदा है और क्या नुकसान है, तो सब मैं आपको बताऊंगा। प्लीज़ अगर आपने अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो यार जल्दी से लाइक कर देना। चैनल पे नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी को ऑन नहीं किए हो तो यार उसे भी ऑन कर लेना। तो सबसे पहले तो हम जान लेते हैं कि ऐसा आता क्यों है, और ये ऐसा तभी आता होगा आपके साथ आपके WhatsApp में जब कोई नए बंदे को आप मैसेज करते होंगे। देखो यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो देख सकते हैं ये तो पुराना बंदा है, देख सकते हैं कि इससे हमने पहले भी चैटिंग करके रखा है, लेकिन वो मेरे से बात करने वाला नया बंदा होगा, इसीलिए ऐसा आया है। कहा था ना कि वो मेरे से बात करने वाला नया बंदा होगा। देखिए इससे पहले मेरे से कभी बात नहीं किया था, अभी अभी बात किया, इसीलिए ऐसा ये चालू हो गया। या तो आप उससे बात करने वाले नए बंदे होंगे या फिर वो आपसे बात करने वाला नया बंदा होगा। देखो अभी अगर आप ऐसा चैटिंग करोगे, बातें करोगे तो देखो सब कुछ बातें होगा, लेकिन मान लो कि इसने क्या किया कि आपके चैट को पुनः डिलीट कर दिया। यहाँ से क्लिक किया और यहाँ से डिलीट कर दिया। ये देखिए चैट को मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया है। अब अगर मैं नीचे वाले फ़ोन पे नया चैट बन जाऊँगा तो मैं क्या करता हूँ, उसके लिए सर्च कर लेता हूँ उसका चैट। ये देखो मैंने उसका चैट सर्च कर लिया। अभी देखो यहाँ पे आपको घड़ी का निशान दिख रहा है, अभी यहाँ पे आपको घड़ी का निशान नहीं दिख रहा है, लेकिन देखो जैसे ही आपने इसका चैट खोला, यहाँ पे देखो एक मैसेज आ गया वाइट पट्टी पे, और जैसे ही यहाँ से आप मैसेज भेजोगे देखना तुरंत घड़ी का जो आइकन है वो आ जाएगा। देखो यहाँ से मैंने मैसेज सेंड किया और यहाँ पे उसके पास मैसेज चला गया और देखो यहाँ पे घड़ी का निशान जो है वो आ गया। यहाँ पे अगर आप बैक करोगे तो यहाँ पे भी देखो घड़ी का निशान जो है वो आ गया। तो ये अगर आप भेजने वाले में से पहला मैसेज अगर आप किसी को भेज रहे हो तब आता है, या फिर तब आता है जब सामने वाला अपने चैट में ये वाला चीज़ ऑन कर देता है। देखो ये वाला चैट है। अब मैं क्या करता हूँ कि इसके प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे नाम पे क्लिक किया। अब थोड़ा सा मैं नीचे आ जाता हूँ। नीचे आने के बाद यहाँ पे देखो एक ऑप्शन है Disappearing Messages. अगर मैं यहाँ से ऑन कर दूंगा यहाँ से अगर मैं 24 घंटा 7 दिन या 90 दिन करके ऑन कर दूंगा तो ये ऑन हो जाएगा। और जैसे ही मैं यहाँ पे बैक करूँगा देखना घड़ी का जो आइकन है वो आ जाएगा। देख लो आ गया ना, पहले नहीं था अब आ गया। तो दो तरीके से ये चीज़ आता है। एक तरीका और है, सामने वाला अगर ऑन कर दे तब, या तो आप ऑन कर दो, या तो ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑन रहता है, या तो सामने वाला ऑन कर दे। तीन तरीकों से घड़ी का जो निशान है वो आपके WhatsApp में आ जाता है। आने का तो आपने आपने कारण जान लिया, अब इसको आप बंद कैसे करोगे? बंद करने से पहले आप इसका कारण जान लो कि इससे होता क्या है। जब ऐसा अगर घड़ी का निशान आ जाता है, अब इसमें मैं समझाता हूँ। देखो उसने क्या किया था, सब कुछ डिलीट कर दिया था, है ना। लेकिन यहाँ पे देखो ऑन कब हुआ, आज ऑन हुआ मैसेज करने से पहले। ये पट्टी बड़ा वाला दिख रहा है ना, ये ऑन होता है तब आता है। और ये जो छोटा वाला पट्टी है ये तब आता है जब आप इसे बंद करते हो। तो इस बीच, इस पट्टी और इस पट्टी के बीच में जितना बात होगा सब अपने आप डिलीट हो जाएगा। कितने समय के बाद? यहाँ पे जितना समय दिया रहेगा। देखो यहाँ पे अभी 24 घंटा है, तो 24 घंटे के बाद ये वाला मैसेज, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला अपने आप आपके फ़ोन से भी और उसके फ़ोन से भी डिलीट हो जाएगा। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। इस बीच अगर कोई फ़ोटो रहेगा, वीडियो रहेगा, ऑडियो रहेगा, वॉइस चैट रहेगा, कॉल्स रहेंगे, सब आपका जो होगा वो डिलीट हो जाएगा अपने आप। और इस मैसेज के बाद जो मैसेज रहेगा, देखो इस मैसेज के बाद यहाँ पे एक हाई मैसेज है, ये आपका लाइफ टाइम रहेगा। जब आप इसे डिलीट करोगे तभी डिलीट होगा, या फिर सामने वाला समय रहते डिलीट फॉर एवरीवन कर देगा तब डिलीट होगा। इसके बाद यहाँ पे फिर से ये पट्टी आ गया, तो अब जो ये हाई वाला मैसेज है और इसके बाद से जो बातें होगा वो सब क्या होगा, अपने आप डिलीट हो जाएगा। और फिर आप इसे अब बंद कर सकते हो। बंद करने के बाद से वो डिलीट नहीं होगा। तो कैसे बंद करना है, अगर आपको ये बड़ा वाला पट्टी दिखे तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑफ का एक ऑप्शन है, इसे ऑफ कर दीजिए और बैक कर दीजिए। यहाँ से आपका डीपी पर से वो घड़ी का निशान भी गायब हो जाएगा और ये छोटा वाला पट्टी भी आ जाएगा। और अब से अगर आप कोई मैसेज भेजोगे तो आपका आपके फ़ोन में रहेगा, आपके WhatsApp में रहेगा, कोई चाह कर भी इसे डिलीट नहीं कर सकता है। समझ गए बात को? अब आपको बताता हूँ कि इसका फ़ायदा क्या है और नुकसान क्या है। तो फ़ायदा और नुकसान अगर आपको देखना है तो हमने ये वाले वीडियो में आपको बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करके बताया है। इस वीडियो को देखना मत भूलिएगा। और हाँ दोस्तों, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप हमारे इस चैनल पे आते रहिएगा। हम आपके लिए ऐसे ही नए-नए आपके प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन बताते रहते हैं। प्लीज़ यार वीडियो को लाइक नहीं किया होगा तो जल्दी से लाइक कर देना, और अगर आपके पास कोई और सवाल होगा तो नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा।